हेलो प्रेंट्स मैं नामी का मिश्रा आप सबका स्वागत करती हूँ लेडी ओफ जनेशन में आज हम फस्टेट बैक बनाएंगे जो कुछ इस तरह से हैं यह देखे फ्रेंट्स यह हमने फस्टेट बैक बनाया है देखे इसको हम यहां से ओपन करेंगे यहां पर हमने देखे 3 pockets दी हैं इसमें आप अपनी medicines को ऐसे रखते वे इसमें ऐसे set कर सकते हैं और इसको हम पहल को से ऐसे lock कर देंगे और देखे फ्रेंस यहां पर center में हम zip से इसको open करेंगे यह खुल के कुछ ऐसा आएगा फ्रेंस यह पूरा bag खुल के हमारा open हो जाएगा और इस side देखे हमने छोटी छोटी 4 pockets दी है इस side भी आप अपनी सारी medicines को ऐसे set करते वे इसमें रख सकते हैं फ्रेंस और उपर की side में एक zip से pocket दी है यहाँ पर भी आप अपनी सामान गवे इसको zip से lock कर दीजे और इस side देखे हम अपनी medicines को ऐसे रख देखे हम zip से lock कर दीजे और इस side भी आप अपनी medicines को और extra सामान को यहाँ पर रख सकती है और इसको हम देखे ऐसे करते वे जिप से इसको हम लॉप कर देंगे ये बैग काफी नेट ली हो बहुत ही खूसरत स्टिच हुआ है फ्रेंस आप इसको जरू स्टिच करिए और अपनी सारी मेडिसिन्स को इसमें कलेट करके रखे तो फ्रेंस आज हम ये फस्टेट बैग बनाएंगे लेट स्टार्ट दावल फस्टेट किट बनाने के लिए हमने 7x9 के दो कुल्टेट पीस लिए है ये देखे फ्रेंस 7x9 के दो कुल्टेट पीस लिए है और इस quilted piece को हमने देखिए quilt नहीं किया है दोनो quilted piece को देखिए हमने side stitch किया है इसको quilt नहीं किया है तो friends, देखिए 7 by 9 की 2 quilted piece चाहिए और 2 हमको ये plain piece चाहिए 7 by 9 का और ये 5 by 9 का एक quilted piece लिया है और इसको भी देखिए हमने quilt नहीं किया है सिर्फ साइट से स्टिच किया है सारे पीसेस में हमने साइट से स्टिच किया है इसको हमने कुल्ट नहीं किया है तो 5x9 का एक कुल्टेट पीस चाहिए और उपर की साइट में हमने एक साइट से देखे 1.5 इंच की पाइपिंग को स्टिच कर लिया है तो 5 by 9 का एक कुल्टेट पीस चाहिए और ये 5 by 5 का एक कुल्टेट पीस है 5 by 5 का एक कुल्टेट पीस और एक ये प्लेंग पीस लेना है और ये 2 by 27 का दो कुल्टेट पीस लेना है ये देखे फ्रेंट दो कुल्टेट पीस लिया है 2 by 27 का और दो हमको ये प्लेन पीस लेना है 2x27 का और ये 3x8 का एक कुल्टेट पीस लिया है 3x8 का एक कुल्टेट पीस लेना है और एक ये प्लेन पीस लेना है 3x8 का 12 इंच के हमने दो हैंडल लिये हैं ये देखे फैंस 12 इंच के हमने दो हैंडल लिये हैं 4.5 x 6.5 का 2 net लिया है यह देखे फैट 4.5 x 6.5 का 2 net लेना है और दोनों साइट से देखे 2 net में हमने piping को stitch कर लिया है और ये 6x6.5 का देखे दो प्लेंट पीस लेना है 6x6.5 का दो प्लेंट पीस लेना है इमको और ये 27 इंच की हमने एक जिप ली है देखे 27 इंच की एक जिप है और इसमें हमने डबल ड़नर डाल लिया है ये देखे डबल ड़नर डालना है इसमें और ये 9 इंच की हमने ये जिप लिए है देखे 9 इंच की एक जिप लेनी है और इसमें भी देखे हमने रनर डाल लिया है और ये दोनों हमने 7 इंच की जिप लिए दो 7 इंच की जिप लेनी है दोनों में हमने रनर डाल लिया है और 4x4 का दो प्लेन पीस लेना है 1.5 का दो वेल क्रो लिया है और ये 10x10 का एक प्लेन पीस लेना है सबसे पहले हम 5x9 का ये कुल्टेट पीस लेंगे और यहाँ पर देखे इस साइड से हम 2 inch पे मार्क करेंगे और उपर की साइड से 1 inch पे नीचे डाउन करना है 1 inch पे हमने ये डाउन किया है और यहाँ पर 2 inch पे हमने मार्क किया है अब हम वेल को लेंगे देखे वेल को का एक पार्ट लेंगे इसमें से और इसको हम forward करेंगे ऐसे और यहाँ पर हम center का mark लगा लेंगे इसमें center का mark हमने लगा लिया है अब जो हमने यहाँ पर down किया है 1 inch पर यहाँ पर ऐसे रखना है और 2 inch पर जो हमने mark किया है यहाँ पर बिल्कुँ center के mark पर ऐसे मिलाते हैं यहाँ पर ऐसे रखेंगे और हम यहाँ पर पहले पिल लगा लेंगे यहाँ पर हमने पिंसे सैट कर दिया है ऐसे हमको इस सैट भी करना है देखें इस सैट पर हम टू इंच पर मार्ग करेंगे और यहाँ से वन इंच पर नीचे डाउन करना है मैं यह बन इंच पर डाउन किया और यह टू इंच पर हमने मार्ग किया है और यह दूसरा वैल को लेंगे और इसको भी हम अलग करेंगे और इसका भी एक पार लेके हम यहाँ पर अटेज करेंगे पिंसे पहले देखें पहले पिन अप कर लेंगे अब हमें दोनों वैल को को स्टिज करके करना है कुल्टेट पीस में अब देखें अब हमें 7 बाइन का यह कुल्टेट पीस लेना है और इसको देखें इसके उपर हम ऐसे रखेंगे ऐसे सेट करते वे हम पहले पिल लगा लेंगे कुल्टेट पीस को हमने पिंच सेट कर दिया है अब देखिए अब हमें यहाँ पर जो हमने बैल को लगाया है इस साइट से देखिए हम ऐसे करते वे सीधे मार्ग कर लेंगे इस साइड हमें एकदम सीधे ऐसे मार्ग करना है और ऐसे ही इस साइड भी हम ऐसे स्केल को रखते वे सीधे मार्ग कर लेंगे अब देखिए अब हमें यहां से स्टिच करना है और यहां पर जुमने मार्ग किया है यहां पर डबल स्टिच करते वे इस साइड आएंगे और इसके बाद यहां पर डबल स्टिच करेंगे और यहां पर स्टिच करके इससे हम खुल्टेट पीस को इसमें अटैच कर देंगे इसको हमने stitch करके इसमे attach कर दिया है quilted piece को देखे यहां से stitch किया और यहां पर हमने जो mark किया था यहाँ पर double stitch करते वे दोलों साइड से इसको हमने यहाँ पर attach कर दिया है अब हम 3 by 8 का यह quilted piece लेंगे और यह plain piece लेंगे और इसको देखे फैर्स यह हमारा सीधा साइड है और यह हमारा उल्टा साइड है और इस साइड देखे हमें यहाँ पर हाफ इंच हम नीचे की साइड में टाउन करेंगे यह हमने हाफ इंच में डाउन किया और वेलको का यह दूसरा पार्ट लेंगे देखे फैलको का यह दूसरा पार्ट है और इसक को फिरें लें यहांब्य पिंच कर दिया है ऐसे ही इस साइड आएंगे और स्वारता है बूर्ट अंप्यूं于 अंदित आज यहां और यहां से पिंच P नचे डाउन करना है हमने पिंच P द्रश अंदि से हमने इस इस खुआ और इस सेट भी हम पिल लगा लेंगे अब हमें दोनों को को स्टिच करके इसमें टैज करना है कि अगर दोनों को को हमने स्टिच करके इसमें टैज कर दिया है प्लेन पीस में 4x4 का ये प्लेन पीस लेंगे और प्लेन पीस में देखे दो प्लेन पीस लिए थे 4x4 के और यहाँ पर देखे इस सेट से हम यहाँ पर ऐसे 2.5 पिंच में मार्ग करेंगे ये देखे 2.5 पिंच मांट किया है और यहाँ पर ऐसे कर लिया है ये देखे वैसे बॉक्स बना लिया है और हमको यहाँ पर हाफ पिंच पे ऒंच पर बॉक्स बनाना है ये हम 1प इंच पे ऐसे box बना लेंगे ऐसे ही इस side भी हम 1प इंच पे box बनाना है hic ये देखिए ये हमने 1 pequ इंच पे box बना लिया है और ऐसे ही हम 6 Said आएंगे 7 Said ऐसे हम रखते वे और 2.5 UFO इंच पे इस side भी हम mark कर लेंगे देखें ये जो ऐसे करते वे यहाँ पर हम माग कर लेंगे और ऐसे ही इस साइड आएंगे और यहाँ पर हाफ इंच पर अंदर की साइड में ऐसे करते वे माग कर लेंगे और इसको भी हम देखे यहाँ पर ऐसे बॉक्स बना लेंगे यह जो हमने बॉक्स बनाया है इसको हमने देखे ऐसे मिला दिया इसमें ऐसे मिलाना है हमको और यह सीधा साइड है और यह मारा सीधा साइड है प्ले पीस को और पहले हम पिल लगा लेंगे जैसे हमने माक किया है वैसे हमें stitch करके इसमें unser edge करना है और अंदर कीine में stitch नहीं करना है हमें से भी जो बाहर कीさफिं करके यही पार प्ली कोई कर देंगे जैसे हमने माक किया था हूं मुह प्लेंची स्टिच में सीश करके द़ करते हैं उसे कमें इसे में क अब देख नों सुन करना है हम अंद यह थिर्यं का घंच कार स्टिच करना है के अब स्टिचिय करतब है रही हम देख ओसे हमें डालब को अगा यहां पर इसे पीस को निकालते वे एक पीस को दो प्लेंट पीस हमने टैज किये हैं यहां पर हलका सा कट लगा लेंगे और इस साइड से हम इसको पलटके सीधा कर लेंगे इसको पलटके हमने सीरी साइट कर लिया है कि इसको हम ऐसे सीधा करने के बाद इसको हम आयरें से प्रेस कर लेंगे और यह लेंगे यह वाला पार्ट लेंगे 3x8 का फुल्टेट पीस लेंगे और इसको हम यहां पर ऐसे फोल्ड करेंगे और यहां पर हम सेंटर का मार्ग कर ल यहां पर पिन लगा लेंगे इस कुल्टेट पीस में इस प्लेंट पीस को अटेज करना है चारों साइड से स्टिच करके इसको हमने इसमें अटेज कर दिया है अब यह पार्ट हमाना इसमें अटेज हो गया है कुल्टेट पीस में अब हम यह वाला पार्ट लेंगे जिसमें हमने वैल को स्टिच किया था और देखिए, यह सीधा साइट है, इसको हम ऐसे रखेंगे और यहां पर ऐसे रखते वे, हम पिन अप कर लेंगे पिन से हमने देखे, प्लेन पीस को इसमें सैट कर दिया, कुल्टेट पीस में और हम एक साइट से देखे, यहां पर फा फिंच का गैप छोड़ते वे stitch करके plain piece को इसमें attach कर दिया है अब हम पिन निकाल लेंगे और यह जो corners है इसको ऐसे हलका-लका ऐसे cut लगा लेंगे अब देखे इस side से हम जिस side से open है उस side से हम पलटके इसको सीधा कर लेंगे अब देखे पैंड इसको पलटके हमने सीधी side कर लिया है अब हमें यहां पर यह जो plain piece और kutit piece को अंदर की side में ऐसे करेंगे देखे अंदर की side में करते वे चारो side से stitch करके इसमें हम daafs लाइदे देंगे चारों साइट से देखिए स्टिच करते वे हमने इसमें डाफ स्लाय दे दी है अब देखिए इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम सेंटर का मार्ग लगा लेंगे और ऐसे ही हम इस वाले पार्ट को ऐसे फोल्ड करेंगे इसे बराबर में फोल्ड करना है और हमें यहाँ पर सेंटर का मार्क लगाना है यहाँ पर हमने सेंटर का मार्क लगा लिया है अब जो इसमें हमने सेंटर का मार्क लगाया है उस वाले सेंटर के मार्क को ऐसे मिलाते वे हाँ पिंच तोना सा उपर की साइड में ऐसे रखते वे और यहाँ पर हम पिन लगा लेंगे पहले देखिए पहले पिन से हमने इसको सेट कर दिया है अब हमें सीधे स्टिच करके कुल्टेट पीस को इसमें अटाइज करना है और इसके बाद ऐसे करते वे इसके उपर हम दाप्स लाइदे देंगे तो देखिए पहले हम सीधे स्टिच करके इसमें अटाइज कर देंगे पिस पहले हमने इसको ऐसे सीधे स्टिच किया यहाँ पर सीधे स्टिच किया इसके उपर हमने ऐसे करते हुए यहाँ पर दाप्स लाइ दे दी है अब देखे फ्रेंट यह हमारा पाड इसमें टेंच हो गया है और यह 3 pockets हमारी यहाँ पर stitch हो गई है इसको हम वेल्कोल से ऐसे lock कर देंगे अब देखिए आप हमें 10 by 10 का यह plane piece लेना है और इसको हम देखिए ऐसे fold करेंगे और यहाँ पर सीधे stitch करके यहाँ से lock कर देंगे इसको सीधे stitch करके देखिए हमने plane piece को lock कर दिया है अब इसको हम पलटके CD side कर लेंगे यह देखिए इसको हमने पलटके CD side कर लिया है और इसे हमें ऐसे press करना है और 7 by 9 का यह plane piece लेंगे और इसको देखिए हम यह जो stitch line है इस plane piece की इसको हमें नीचे की side में रखना है और यहां पर ऐसे set करेंगे इस plane piece को और pin up कर लेंगे इन से हमने इसको attach कर दिया है अब देखिए इसको हमें ऐसे fold करना है और यहाँ पर center का mark लगाना है यहाँ पर हम center का mark लगा लेंगे यहाँ पर इन दोनों के बीच का एक center निकालेंगे ह而已 कर लेंगे और ऐसे हम ऐसे मांख कर लेंगे और ऐसे ही इस सैट भी हम एक और ऐसे करतेolor दोनों के भीश का षेंटर निकाल एक इस हम सहरी को सब्सक्राइब अब देखें हैं हमें यहां पर ऐसे स्टीज करना हूँ और यहांung पर प्ले पीस में जो मनें मांख किक या है यहां पर करते हैं यहां तक प्राइन पिस को इसमें अटैज कर देंगे इस प्राइट कर दिया है और यहां पर हमिने करते हैं यहां से इसको लॉग किया अब देखें यहां पर हमारी छोटी छोटी पॉकेट्स बनके रेडी हो गई है अब जो एक्स्टा पार्ट है यह देखें फैर्स प्लेन पीस का थोड़ा सा एक्स्टा पार्ट है इसे हम कट कर लेंगे एक्स्टा पार्ट को हमने कट कर लिया है अब हम इस साइड आएंगे देखे उपर की साइड में यहाँ पर 1.5 पिंच में नीचे डाउन करेंगे ऐसे डाउन करेंगे और ऐसे मार्ग कर लेंगे अब जो हमने off किया है यहां पर हम सीदा है से cut कर लेंगे इनके हमने 1.5 फंचे mark करके इसको cut कर लिया है यह 9 इंच की zip लेंगे और इसको देखे här सीदा साईड कर के हम Цम्लेट कर देंगे इसके बार यह से करते कर देंगे और ये वाला पार्ट भी हम जिप में अटेज़ कर देंगे 1.5 पींच में नीचे डाउन करके हमने कट किया इसके बाद जिप को इसमें अटेज़ कर दिया है इस प्लेन पीस में अब दोनों पार्ट हमारे ये रेडियों गए हैं अब देखें हम हम 4.5 x 6.5 का ये नेट लेंगे और 6 इंच की ये जिप लेंगे और यहाँ पर देखें ये जो नेट है नेट को हम 1.5 पींच पे ऐसे माग कर लेंगे देखें चॉक से ऐसे माग कर लेंगे हम इसको यहाँ पर कट कर लेंगे यह देखें यह हमने कट कर लिया 1.5 प्रीक निचे डाउन करके अब हम यह जिप को हम देखें इसमें एसी इसके उपर रखेंगे यहाँ पर इस्टिच करके कर देंगे और इसके बार ऐसे रखते वे हम इस्टिच करके इसमें इटगे कर देंगे दोलों जिप हमने इस मेट अब कर दिया स्ट इंच की अब देखिए इस एप का यह दो प्लेन फीस लेंगे दो प्रेंफ लेना है और यह गे यह हमारा सीधा साइड और इसको हम ऐसे रखेंगे इस के ऐसे रखेंगे फिरस देखे थोड़ा सा बढ़ा कि हमने ये पीस लिया है प्लेन पीस इसको ऐसे सेट करते वे पहले हम पिन अप कर लेंगे दोलों हमने नेट को प्लेन पीस में रखते वे पिन अप कर लिया है अब हम नेट पे देखे चारों साइट से स्टिच करेंगे और plain piece को हम net में attach कर देंगे इसमें भी और इसमें भी दोलो में हम stitch करके plain piece को attach कर देंगे चारों साइट से stitch करते हुए दोलो net को हमने plain piece में attach कर दिया है अब फ्रेर्ड्स देखें plain piece का थोगा सा extra part है इसे हम cut कर लेंगे extra part हमने cut कर लिया है अब देखें दोलों सीधे साइट को ऐसे करेंगे यह सीधा साइट है और यह सीधा साइट है दोलो जिप अला part उपर की साइट में रहेगा और इसको ऐसे set करते हुए हम pin लगा लेंगे पहले अब हम यहाँ पर three sides से stitch करते हुए दोलों पार्ट को इसमें टैज करना है और यह देखें यह वाला part हमारा open लाएगा और जिप अला जो ऊपर की साइट में हमने किया है इसको हमें यहाँ से stitch करके अटैज करना है और नीचे वाला bottom वाला part हमारा यह open लाएगा थ्री साइट से stitch करते हुए दोलों पार्ट को हमने अटैज कर दिया है अब हम pin निकाल लेंगे और यह दो corners है अब यहाँ पर देख़ें त्री साइट से stitch करते है इस से करते है अब हमें यहाँ पर त्री साइट से stitch करते हुए इसमें दापस रह देना है दाप से लाई देते वे हमने थ्री साइट से देगे स्टिच कर लिया है और इसमें दाप से देदी है जिस साइट से हमारा ये पार्ट ओपन है उस साइट से हम ऐसे फोल्ड करते वे यहां पर हम सेटर का माँख लगा लेंगे देखें सेटर का मांक हमने लगा लिया है 2 x 25 का ये कुल्टेट पीस लेंगे और इसको देखें हम ऐसे फोल्ड करेंगे इसको ऐसे फोल्ड करना है और यहां पर भी हम सेटर का माँख लगा लेंगे इसमें भी हमने सेंटर का मार्ग लगा दिया है अब जो यह सेंटर का मार्ग लगाया है इस वाले सेंटर के मार्ग में ऐसे मिलाएंगे हम यहाँ पर सीडे स्टिच करते हुए इसको हम इसमें अटैज कर देंगे सीड़े स्टिच करके देखिए हमने इस वाले पार्ट में इसको अटाइज कर दिया है पॉकेट को अब देखिए इस साइड आएंगे और यह देखिए यह हमने यहां पर सेंटर का माक लगाया हुआ है और सेंटर के माक से हमें यहां पर ऐसे करते हुए 3 इंच में माक करना है यह हमने 3 इंच पे मार्क किया और ऐसे ही इस साइड भी हम 3 इंच पे मार्क कर लेंगे इस साइड भी हमने मार्क कर लिया है अब यह 12 इंच का हैंडिल लेंगे और इसको हम देखे यहाँ पर इस साइड से ऐसे फोल्ड करेंगे अंदर की साइड में और यहाँ पर जो हमने Mark किया है त्री इंच पर इस साइड हम ऐसे रखेंगे यह देखे pod attached को हटा के हम ऐसे करते हूज यहाँ पर ऐसे ओप लगा लेंगे और ऐसे ही इस साइड आएंगे और यह, इस जो हमने 3 इंच पर Mark किया है इसको भी देखे इस side हम handle को अंदर की तरह fold करेंगे और 3 इंश पे जो mark खिया है यहाँ पर ऐसे रखते वे square shape में stitch करते वे इस side से और इस side से दोलों side से stitch करके हम handle को उपर की साइड में रहेगा और देखिए हम हैंडिल को 3 इंच पे जो हमने मार्क किया यहां पर ऐसे रखते वे स्टिच कर लेंगे दोलों साइड से स्टिच करके हमने हैंडिल को इसमेट एच कर दिया है अब देखिए टू बाइट 27 का यह दूसरा कुल्टेट पीस लेंगे और इसको भी हम यहां पर ऐसे फोल्ड करेंगे और यहां पर हम सेंटर का मार्क लगा लेंगे यह हमने सेंटर का मार्क लगा लिया है और सेंटर के मार्क से इस साइड भी हम 3 इंच पे मार्क करेंगे सेंटर के मार्ग से 3 इंच पर मार्ग करना है यह हमने मार्ग किया और ऐसे ही इस साइट भी हम 3 इंच पर मार्ग कर लेंगे 12 इंच का यह दूसरा हैंडिल लेंगे और इसको भी हमें ऐसे ही स्टिच करना है जैसे हमने यह वाला हैंडिल अटेच किया है ऐसे ही इसको भी हम यहां पर stitch करके attach कर देंगे इसको फोल्ड करेंगे और जो हमने mark किया है वहां पर ऐसे रखेंगे और यहां पर ऐसे fold करते वे इस side से handle को stitch करके attach कर देंगे इसको एर शेप में स्टिच करते वे इस हैंडल को भी हमने इसमें अटाइज कर दिया है अब देखे फ्रेंड यह जो हमने पॉकेट यहां पर स्टिच की है देखे इसकी स्टिच टाइन हमें ओपन करनी है देखे इसको हम ऐसे खोल लेंगे यहां से stitch tank को हमने open करते वे pocket को देखिए यहां से निकाल लिया है इसको हमें zip के साथ इसमें attach करना है हमने गलती से पहले यह attach किया तो आप देखिए हम zip इसमें attach करेंगे तो इस pocket को साथ में stitch करेंगे यह वाला part हम उता देंगे और यह plain piece लेंगे 2x27 का और 27 ऐढमांगे तो यह मुझा है जबार्म और यह बीसको फॉल्ड करेंगे और शैयर। अब पहले हम इस में सेंटर के माक पर मिलाते में जपेंगे और इसके बाध यह पॉकेट रखेंगे तैके कि इस पॉकेट में हमने यहां पर सैंटर सेंटा के माक से मिलाते हैं रखना है यह वाला पार्ट लेंगे और सेंटा का माक लगा लिया है और यह तीनों पार्ट को एक साथ हमें स्टिच करना है सेंटर के मांक से सबको मिलाते वे ऐसे रखना है लिप को प्लेंट को और पोकेट को और इस वाले कुल्टेट पीस प्लेंटे प्ले लेते हैं वह में स्टिश करना है इस को भी साथ के ऊपर ते हैं ऐसे रखेंगे ऊसे रखंगे यह वाले पार्ट को स्टिश करते हैं यहां तक स्टिश करके हम इसको इसमें अटेच कर देंगे का भर ूDo इक भी बढिक आप याप जिएट और पिंखया है उसिरी टिच करके हमने डेखिती पौक्ट को जिप को और प्लेन पाफ को ती नोगं को इसमें कुल्टेटध में अटैज कर दिया है अब देखिगक उचिरिग prim पीस है ईसको हम बैग साइड में ले जाएंगे प्लेन पीशों को हम बैक साइड में करते हुए यहां पर पिन अप नेज़ी आई अब यहां पर सीधे करके इसमें onsबाप लेंगे श्राइब देते वे हमने देखे प्लेड पीस को यहां से स्टेज करके लॉग कर दिया है देखे प्लेड पीस हमारा स्कुल्टेट पीस में अटैच हो गया है अब यह पिन हम निकाल लेंगे अब देखे फैर्स अब हम यह दूसरा पार्ट लेंगे टू बाय 27 का और इसको हम यहांपर आपर इसको रखेंगे और यह प्लेंट पीस लेंगे तो बैस को हमें नीचे की साइट में रखेंगे और यह पर यह वाला पार्ट रखते वे और यहांपार सीरे स्थेच करके इसको भी हम इसमें अटैज कर देंगे सीधे स्टिच करके हमने कुल्टेट पीस को जिप में अटाइच कर दिया है अब देखिए प्लेंट पीस को हम ऐसे बैक साइड में ले जाएंगे ऐसे कर लेंगे और इस साइड हम ऐसे करते वे इसको हम पिन अप कर लेंगे देखिए फ्लेंट पीस को बैक साइड में करते वे हमने पिन अप कर लिया है अब ऐसे करते वे तर साइड में आएंगे और यहाँ पर दाप्स ले डेते वे इस साइड भी स्टिच करके हम इस प्लेंट पीस को फुल्टेट पीस में टेच कर देंगे कि बाद लाट को भी देखे फ्लेंट-पीस को इस साइड ऐस इसमें कुल्टेट पीस में कि लेंगे और देखे यह हमारा अब फॉर का सईड़्म का 4 करते वे स्मैनि कर्देंगे करना है अब आधिक को फिर हमारा ना मैं इसको हमीक की ओपर एक उपर रखेंगे और इसको हमें ऐसे ओपर मशंया कर लेंगे में और धाम मज़न democrats लिख में के इसे करना है Hilfe पहला सेट लिल देखेंगे और यह जो प्लेंट पीस है इसको हम ऐसे लाएंगे और यहां पर ऐसे रखेंगे और धीरे-धीरे सेट करते वे इसको हम सीधे स्टिच करके इस साइड से हम यहां से लॉक कर देंगे इसको तो प्लेंट पीस को हमने ओल्टेट पीस की सइड में ऐसे करते वित सीधे सिदू करके इसमें टैज करते है अब जहँए जै які जब इसको ऐसे करेंगे इसको मैं बलटके बैक सैड में ले जाएंगे तो यह हमारी दो सिटिश लाइन है घ्लाइड में देते ले प्लिय को भी हमने इसमें आठेचे आठेच कर दिया है अब दिथे फैन्स अपने पर और इसे पोल्ड करेंगे और यहाँ पर भी हम सेंटे का मांत माक लगा लेंगे दोनों साइड से हमने सेंटर का मार्क लगा लिया है और इस साइड से भी हमें सेंटर का मार्क लगाना है यह दोनों स्टिश लाइन को ऐसे मिलाएंगे और यहाँ पर देखे हम ऐसे सेंटर का मार्क लगा लेंगे और अब देखिए यह जो हमने वहाँ हमस्टर का माक लगाया है और यह सेंटर का माक लगाया है दोनों को ऐसे एक मिलाते वे यहां पर ऐसे रखेंगे और फिन अप कर लेंगे प्रीजने उन्ड से इसे find प्रड चम केड़िए अब देखिए यहां से स्टिच करना शुरू करेंगे और पूरा राओं में स्टिच करते वे कुल्टेट पीस को हम जिप वाले पार्ट में पार्ट में आप देखें फैर्ट हम इस साइड ऐसे लाना है इसको और यह वाला प्लेन पीस लेंगे जिसमें जो कर लिया है और यह प्लेंट का यह सीधा साइड है एसे करते वे हम यहां पर जो यहां पर हमने सेंटर कमाक लगाया था यह हमने सेंटर कमाक लगाया है यह सेंटर का माक है और इसको हम इसमें ऐसे मिलाते वे सेंटर के माक से और यहाँ पर पिन लगा लेंगे ऐसे ही इस साइड आएगे यह वाले सारे पार्ट समारे अंदर की साइड में रहेंगे और ये plane piece ऐसे उपर की side में ऐसे करते हुए यहां पर center के mark पर मैंने मिलाया यह center का mark है और यह center का mark है दोनों mark को ऐसे मिलाते हुए पिल लगा लेंगे देखे 5 पिंच का gap छोड़ते हुए हमें stitch करना है और इसमें attach करना है और देखे फ्रेंस यहां पर जिप वाला part हमारा उपर की side में रहेगा देखे यह जो हमने यहां पर यह वाला कुल्टेट piece attach किया है यह वाला part हमारा नीचे की side में रहेगा और जिप वाला part हमारा उपर की side में रहेगा और इसको ऐसे करते वे यहाँ पर 5-pin गैप छोरते वे राउंड में stitch कर लेंगे इस side से देखिए 5-pinch का गैप छोरते वे हमने पुरा राउंड में stitch कर लिया है अब देखिए जो 4 हो corners है corners पर हलकलका ऐसे cut लगाना है लेकिटे फैंस चार हमने कट लगा लिया है अब हम पिन निकाल लेंगे और इस साइड से हम पलटके सीविमा शीलिटी two है अब की दिए हैं कि हमारी इसी प्लेन पीस की साथ रंदर इसमें कवर हो गई है और यह पोकर पे यहाँ पर हिए अधाई जो है इसको हम यहारा से लॉग कर देंगे और अब देखें यह इसमें करेंगे और यहां पर कि 옆 एंसेrésine ondash करते हिए करेंगे और इसको भी हम इसके साथ ही स्टिच करके लॉग कर देंगे देखे फैंस राउंड में स्टिच करते वे हमने दाप स्लाय देती है और जो हमारा ये ओपेंट पार था इसको भी देखे अंदर की साइड में करते वे साथ से हमने लॉग कर दिया है अब देखे फैंस इसको हम इस साइड लाएंगे बाहर की साइड में देखे फैंस ये हमारा पार्ट एकदम नीट लिस में अटैच हो गया है अब हम ये वाला कुल्टेट पीस लेंगे और इसको भी देखे ऐसे फोल्ड करके हम सेंटर का मार्ग लगा लेंगे इसको हम अंदर की साइड में कर लेंगे ये वाला पार्ट हम उपर की साइड में यहां पर रखेंगे जिप की साइड में देखे सेंटर का मार्ग लगाया था और ये सेंटर का मार्ग है इसमें देखे यहां पर हमने सेंटर का मार्ग लगाया था इसको हम मिलाते वे यहां पर पिंच अप्र करना में वहाइब करना हैं तो जिक कर्धें पर जिपरिल कर लेंगे है डुगे अक्षान करें कि कर्से हैं औफ जुकिझे कर लिकेख कर लेखे से सब्सक्राइब दूसरा कि यहाआद करते विफार को भी किया अफले पार्ट। अब दीखिये में यह आपने साइटा से मार्ग लगा लिया है ब्लैन पीस इसे मिला लेंगे ऐसे set करेंगे और यहाँ पर पिल लगा लेंगे ऐसे इस सइड आएगे और इस वाले पार्ट को हमें अंदर करना है अंदर करते हुए हम यह वीड़ा पार्ट इस सइड ले जाएए और यह जो सेंटर कमाक लगाया है इसमें हम मिलाते वे पिन लगा लेंगे इस प्लेन पीस को हमें देखे इस वाले पार्ड को अंदर करते वे इस टिच लाइन पे हमें यहां पर स्टिच करके अटेज करना है तो देखे इस साइट से हम 5 इंच का गैप छोड़ते वे पूरा राउन में स्टिच कर लेंगे और प्लेन पीस को इसमें डैज कर देंगे इस प्लेन पीस को भी देखे हमने अंदर की साइट में कुल्टेट पीस को करते वे इसको अटेज कर दिया है अब इसमें भी चारो कॉर्नर्स को हम कट कर लेंगे इस साइट से चारो कॉर्नर्स को कट करना है अब जिस साइट से मारा ये पार्ट ओपन है उस साइट से पलटके हम ये सीधा करना है इसको पलेट के हमने सीडी साइट कर लिया है अब हम जिप को ओपन करेंगे और इसको सीडी साइट कर लेंगे यह हमने ऐसे कर लिया तेकि ओपन वाले पार्ट को हम अंदर की साइट में ऐसे करेंगे ऐसे करना है हमको और इस साइड लाएंगे ये वाला पार्ट और यहाँ पर इस साइड से पूरा राउन वेस्टिज करेंगे और इसमें हम दापसलाई दे देंगे शाइड से स्टिज कर लिया है और लिए पॉर्म यहासे लॉपन अकर करते हैं यहांपर अपनी मेडिसिन को सेट करते हैं इस साइड हम अपनी medicine रख सकते हैं और इस pocket में भी इन तोलो साइड से इस साइड से और इस साइड से हम medicines को इसमें रख सकते हैं और इसको ऐसे करते हुए हम जिप से lock कर देंगे तो फ्रेंट्स देखें यह हमारा फॉस्टेट बैक बनके रेड़ी है अगर आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया हो तो फ्रेंट्स प्लीज लाइक करिए शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नवश्कार बाबाई